नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों यह आठ दिनों के अंदर में होने वाले हैं माला माल। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपको स्वयं महाकाल ने ऐसी खुशखबरियां देने वाले हैं, ऐसे चमत्कार करने वाले हैं जिनसे कि दोस्तों आपके शरीर के रोंगटे भी खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप यह सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिरकार हमको इतना धन कैसे मिल गया, हम क्या ऐसे अच्छे कार्य किए थे जो कि हमको भगवान का आशीर्वाद मिला है। जी हाँ दोस्तों, वो कहते हैं ना कि जब भी भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है, और दोस्तों यह समय भी आपको भगवान ने छप्पर फाड़ के धन देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों यह धन आपके घर के ही कुछ दूरी पर है और वह धन स्वयं भगवान महाकाल ने वर्षों से रक्षा करते आ रहे हैं, जो कि दोस्तों आपको यह धन मिलने वाला है। भगवान ने आपके अच्छे कर्म अच्छी भक्ति से प्रसन्न हुए हैं। आप दोस्तों अपने जीवन में किसी का दिल नहीं दुखाया, हर किसी को कष्ट होते हुए उनका सहायता किया है, उनके हर बुरे परिस्थिति में आपने साथ दिया है। इसी गुणों से भगवान आपको यह धन देने वाले हैं। और आपने दोस्तों अपने जीवन में कई कष्ट झेले हैं, कई परेशानियों का सामना किया है और दोस्तों वह समय भी सिर्फ भगवान का ही नाम लिए हैं और दोस्तों भगवान को ही याद किए हैं, उनके प्रति भक्ति भाव में लीन हो गए थे और वही कर्मों का फल भगवान आपको देने वाले हैं। दोस्तों एक बात का ध्यान में रखें कि अच्छे कर्म करने वाले को भगवान देर से ही देता है, लेकिन दोस्तों जब देता है तो दोस्तों उसका पूरा जीवन ही बदल जाता है, उसके साथ पूछते भी खत्म नहीं कर पाता है। और दोस्तों जो मनुष्य गलत रास्ते पर चलते हैं, अपने बड़े छोटे के तकलीफ पहुंचाते हैं, किसी का भला नहीं देख पाता, दोस्तों उनको तो धन मिलता है, सुख भी मिलती है, परंतु दोस्तों ज़्यादा समय के लिए नहीं टिक पाता। जी हाँ दोस्तों, और अब आपको भगवान महाकाल के आशीर्वाद से ऐसे ऐसी खुशखबरियां आपके घर दस्तक देंगे, ऐसे ऐसे कामयाबी आपको भगवान की कृपा से मिलने वाले हैं, जिनसे कि दोस्तों लोग कहेंगे कि वह नसीब हो तो ऐसी। जी हाँ दोस्तों, अब आपके हर कार्य में सफलता मिलेगा, हर बाधाएं आपके जीवन से नष्ट हो जाएंगे, जो कि दोस्तों आपको आगे बढ़ने में दिक्कतें आ रही थी। अब आप जिस कार्य को करने में हाथ बढ़ाएंगे तो दोस्तों आपको कामयाबी मिलना तय है। जी हाँ दोस्तों, अब आपके ऊपर आपके सर पर स्वयं भगवान महादेव ने आपके सर पर हाथ रख दिए हैं। अब हर तरह से भगवान आपको साथ देने वाले हैं। अपने पिछले समय में जितने भी परेशानियों का सामना किया है उतना ही अब आपको सुख भी मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को जानेंगे कि इस समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान भी रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से श्रद्धा भाव से जय महाकाल लिखेगा, दोस्तों गुरु जी का और भगवान महाकाल का सीधा आशीर्वाद पाएगा। तो दोस्तों जरूर लिखें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक अच्छे विचार से, एक अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी
कि इंसान अपना घमंड अच्छे वक्त में दिखाता है, इंसान अपना घमंड अच्छे वक्त में दिखाता है, लेकिन उसका परिणाम उसके बुरे वक्त में दिखाता है। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ ऊंचाई पर वही पहुंचते हैं, ऊंचाई पर वही पहुंचते हैं जो बदला नहीं, बदलाव लाने के सोच रखते हैं। इसी के साथ जरूरी नहीं कि हर उपहार कोई वस्तु ही हो, जरूरी नहीं कि हर उपहार कोई वस्तु ही हो। प्रेम प्रवाह और इज्जत बहुत ही अच्छे उपहार हैं किसी को देने के लिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो पिछले कुछ समय से जिस कार्य को लेकर आप प्रयासरत थे, आज उससे संबंधित शुभ फल की प्राप्ति हो सकती है। पारिवारिक रखरखाव तथा सुधार संबंधी कार्य में भी उचित समय व्यतीत होगा। सभी सदस्य आपस में बैठकर एक दूसरे से अपने विचार साझा करेंगे। तो समय कुछ मिला-जुला ही व्यतीत होगा, परंतु आपका रिश्तों के प्रति आदर मान आपसी संबंधों को और अधिक मजबूत करेगा। बच्चों के समक्ष आप श्रेष्ठ अभिभावक साबित होंगे। परिवारजनों की जरूरतों के प्रति आपका ध्यान रहेगा। घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह व मार्गदर्शन पर जरूर ध्यान दें। कुछ समय आत्मचिंतन अथवा एकांत में भी व्यतीत करें, इससे आपको कोई निर्णय लेने से सहायता मिलेगी। किसी भी प्रकार की दुविधा होने पर परिवारजनों का सहयोग आपको निर्णय लेने में मदद कर सकता है। दोस्तों, पिछले कर्म अच्छे प्रदान होने के कारण भगवान की कृपा आप पे बनी हुई है। किसी व्यक्ति से मुलाकात से आपकी विचारधारा में उचित परिवर्तन आएगा। कई सकारात्मक पहलुओं की जानकारी भी मिलेगी। आर्थिक तथा पारिवारिक स्थिति को बेहतर बनाने में भी आपका प्रयास रहेगा।
इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। गुस्से और आवेश जैसी नकारात्मक बातों पर ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है।
दोस्तों, किसी विपरीत परिस्थितियों में घबराने की बजाय उनका समाधान ढूंढने की कोशिश करें तथा जीवन की वास्तविकता को समझें। अपने मन मुताबिक कोई बात न होने से क्रोध व आवेश में न आए। शांति और धैर्यपूर्ण तरीके से अपनी बात को रखने का प्रयास करें। इसी में दोस्तों आपकी भलाई है और आगे बढ़ सकते हैं तथा संबंधों में भी मधुरता आएगी।
विद्यार्थियों तथा युवाओं को अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। अपनी महत्वपूर्ण बातें किसी से भी शेयर न करें तथा जमीन जायदाद अथवा रुपए पैसे संबंधी कोई कार्रवाई करते समय ध्यान दें। दोस्तों, व्यवसाय संबंधी कोई भी नया काम शुरू करने से पहले उसके कार्य के बारे में पूरी तरह जानकारी अवश्य कर लें। कोई भी काम जल्दबाजी में ना करें। ऑफिस के कार्यों को घर में करने की वजह से बहुत ही दिक्कतें आएगी। बेहतर होगा कि किसी अधिकारी की सलाह अवश्य लें। व्यवसायिक गतिविधियां सामान्य रहेंगे। कुछ ऑर्डर मिलने से राहत मिलेगी। इस समय सभी कार्य अपनी देखरेख में ही निपटाने का प्रयास करें। किसी कर्मचारी का नकारात्मक रवैया आपको परेशान कर सकता है। ऑफिशियली कार्य बिना दिक्कतें के होते जाएंगे।
के साथ साथ दोस्तों, आपके आने वाले जीवन काल में भगवान महाकाल के आशीर्वाद से पिछले कुछ समय से चल रही व्यवस्था संबंधित परेशानियों में अप्रत्याशित सुधार आने से स्वयं को ऊर्जावान महसूस करेंगे और अपने कार्य में भी ध्यान दे पाएंगे और तरक्की का कोई नया रास्ता बनाने में परिस्थितियां सहयोग करेगी। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के संबंधों में मधुरता आएगी। युवाओं की दोस्ती प्रेम संबंधों में तब्दील हो सकती है। पारिवारिक सदस्य एक दूसरे के लिए सहयोगात्मक व्यवहार रखेंगे। किसी पुराने मित्र से मेल मुलाकात भी हो सकती है। आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो त्वचा से संबंधित कोई समस्या रह सकती है। दूषित पानी व वातावरण से दूर रहें। स्वास्थ्य संबंधित छोटी मोटी परेशानी रह सकती है, परंतु परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ी सी सावधानी आपको स्वस्थ रखेगी। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, सोमवार को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद शिव मंदिर में भगवान शिव को जल से अभिषेक कर उन्हें काले तिल और 5 पत्ते वाले बेलपत्र अर्पण करें। इसके बाद मन ही मन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इससे दोस्तों आपके आने वाले जीवन काल में हर समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। वहीं दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग आसमानी है और भाग्यशाली अंक 6 है। दोस्तों, भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।